कि अलो डियर शुरेंट्स आज हम भी ये पार्ट देती है नोपश आश्र विश्य के अंतरगत बारत में विशास्थिक संस्कावाला जो हमारा पीपर है फरस्ट उसमें राणितिक दलों के वर्गी कर्ण के बारे में जैनकारी प्राप्त करेंगे इससे पहले वाले लेसन में हमने जो माई लेक्चर था पिछला उसके अंदर हमने दार्णितिक दलों का अर्थ उनकी उश्यस्ताय समझे थी आज हम कि इन दार्णितिक दलों की जो व्योस्ता है उनके जो प्रकार है उस वगी कर्ण को समझने का हमारा प्रयास रहेगा तो जैसे कि आप जान चुके हैं कि वर्तमान में विस्वी की जो भी शाष्यन व्योस्ता है सब में कोई ने कोई दल कापनास दिक्तों है ठीक है और आजएतिक व्योस्ता का जो सरूप है जो सरंचना है और जान दलों की जो प्रकड़ती है उनके जो देश है उसके आधार पर अनेक दली प्रणालिया वर्तमान में विद्धेवाद तो इसके आधार पर अनेक विद्वानों ने अपने अपने वरगी सालिचा, फ्रस्तूत किये। जिसमां पहला है ए्लएन्बॉञ का, उनके और मुसा रादियेतिक acuerdo का जुदॉदॉखिय कहने है, उननिम्न जा सकता है, कि आइसप्स्ट द्यूदली पंदतिया, दूसरी हो प्रवावी दल पद दतिया एक दली पद दतिया सरवादीकारी एक दली पद दतिया इस तरह से साथ अब हमें बाट के वगी कर अलेंग बाल द्वारा पस्तूत किया गया है इसी तरह हमन्द मोदे ने सत्तावादी घेडशाथवादी प्रतिसप्रधात्मग ऍब ही दली है ऑर इस प्रकार से प्रिकस किया है की पालंबरा और वीदऱ ने हम्रतियोंगी अप्रतियोंगी यbekा तरह शम्न अपने साफ से व्हागी करत्रें कि अब बात कर लेते हैं कि मुख्य रूप से जो आती है प्रणाली व्योस्ता और भूदली नाम से इस प्रश्टोर आप एक दली प्रणाली व्योस्ता क्या होगी यह एक दली व्योस्ता फाई कि व्योस्ता इसमें शासन का जो सूतर है प्रणाले मिल्योस्ता नाम से व्योस्ता नो सब्सामातर्य को प्रुम्दा आपना उन्यतनिस दसे इसनापित कर लेता है कि अखने दल उसके सामने उपर के अपनी बात कि नहीं सब्क है ठीक है? यहनि कहने का मतलब केवल और केवल इस वह उसना के एक ही दल अपना स्थितों बनाए रखता है और अपना काले बटा रहता है ठीक है जैसे आप समझ सकते हैं भाहत कर उधार रहे सकते हैं कि 1960 तक महारत में केवल और केवल Congress Party का शाष्रणना है Congress Party क्लास दिंदर करूं के पारे रत रही ठीक है उसके बाद यहस्ताइम बदली इसी तरह आगे देखें लगपनों मेक्सिको हुआ कीनिया और ब्राजी राधी देसों भी यह व्योस्ता देखिने को मिली और सरवाणिकार एक दली व्योस्तागर आप देखने की बात करेंगे तो इटली था पहले की बात होगी जर्मनी पुर्टगाल चीन सोवेशन पॉलें अगरी यह जो देश थे ठीक है इनमें एक दल दार निटिक दल ने अपना स्थित्व बनाए रखा उसे इन अपनी शाष्ण में बनाए रखिये संचाली करता रहे और वर्तमान में आप दिरे दिरे सब जगे बदलाव देखने को आपको मिल रहा है और मिलेगा अब एक दल अधि ये प्रणाली की क्या विशिप बात होती क्या गुण होते हैं पहली बात तो यह जब एकी दल है उसके अपनी शित विचारदारा है उस विचारदारह का अन्य किसी से कोई संगर्स नहीं है जब संगर्स नहीं है तो सुषटर इस्तिती में राजनितिक दिस्ति से तो न आपने को कि विचार्दाना भी शी से पर रहती है ठीक है एक इजल की कारे पालिका मंत्री मंडल है तो इस सरकार की विवस्ता होती है ठीक है और यस स्थिति में देर काली नहीं हो जबाना संबागा पाता है किसी तरह का विरोध नहीं है शाष्ण में तुम ने दूसरी बात जिसमें एक और शामिल के गुटबंदी की जो कम्या होते हैं उनसे सरवता दूर रहता है यह तो इसकी मिशेष्टा तो इसमें दोश क्या आए फिर एक तो क्या नागरिकों की शत्रुमता करें जब एक ही दल है एक ही विचारदारा है तो नागरिकों को उस विचारदारा से दूर हटने का उससे अलग मतपस्थित करने का किसी भी तरह की सक्रंता उन्हें नहीं रह जाती है दूसरी बात जब सब को अपनी बात कहने का मौका नहीं है तो नहीं हो जाती है दिरग कुस्ता पाता है और जो विरोधी दल सकारात में मुमिका निमाते हैं जहां कमी कोई कमी है शाषे की नीतियों में उसको अगर विरोध प्रकट करते हैं उसमें सुदार की बात रखते हैं तो उन सब चीज़ों कभा भी यहां पर अभाव रहता है यहां पर जो चुनाव दिखाए जाते हैं एक तरह का वो दिखावा मात है यह की दल है आनी तो सरकारों सी की है ठीक है और यह एक तरह से भभूमत पर आदद प्रणाली भी नहीं होती है तो इस परकार से हम कह सकते हैं कि जो एक दलिये में होसता है एक तरह से तानाशाई को बढ़ावा देने वाली व्योस्ता होती है ठीक है जापे नाग्रिकों की सत्वत्ता का अदम हो जाता है ऐसी इस्तितिय है आईवरी कोस्ट जैसे चीन का आपके सामने उधार में है ठीक है जांबिया लाइवीनिया गिनी पूर्व सोहे संद इस संद में इसी तरह की व्योस व्योस्ता में जितने गुणएं उससे ज्यादा इसके अंदर दूस है एक समय बाद इस व्योस्ता का समभाप पोना रहा है ठीक है अब बात करते हैं दूदली मतलब दू जहापे दो दलों की व्योस्ता हैं ठीक है यान्नि दो ऐससे दल जो एक दूसरे की विशार जरा का विरोध दिशित विरोध रखते है टीक है तो इसниत्तिव में क्या होजाता है कि जए हाग दो दल यह विष्टा है यह जो दोनों दल है कभी भी नहीं चाहते है कि कोई तीसे डल अस्टिट्व में उबार के सामने हा良ए यहाँ पर क्या होता है या तो कभी इस दल की सरकार, कभी रूस दल की सरकार, इनके विश सत्ता का अधार-ब्रदान होता देता है, लेकि वी इस दल की इस्थित्व को ये उत्पन ही नहीं होने देखते हैं। ठीक है, और इसके लिए, आब उदार्ण के रूप में देख सकते हैं, बितेन की वियोस्ता और अमेरिका की वियोस्ता ठीक है, मद रेपवलिकन और डैमगुरेट्स या अमेरिका में है, क्लिज़रवेटीर्छ पार्टी और लिबरल पार्टी यह भिडेन में हैं, मेरेका में भी डेमुक्रेटिक और रिपब्लेकरों का वर्चस हुए है ठीक है तो इसके अलावा बेल्जिम हुआ आइलेंड हुआ प्रस्ट्रिम जर्मनी अब तो जर्मनी एक हो गया तर्मनी हुई कनाडा हुआ इन में भी दूदले विश्ता ही पाई जाती है अब हम बात कर लेते हैं दूदलिये पड़ाइट जो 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 ना नितिक दलका में ने कहा था सुवाद में बाता अब बताती थी परिवाशामी कि अनुशाशित होना बोज़ों है संगे तो ने के साहसा था अनुशाशित होना चाहिए तो मंत्री मंदल भी स्वापसता पास किया जा सकता और नहीं समय पुरुण चुनाया जासिंदी श्थिर्था मणी रहती हैं तो अधिक द्रड़ता और सक्तिशाली के साथ करती हैं नीतियों को आसानी से लागू करत यहां पर भी दिरकाली के उजला हैं लागू हो पाते क्योंकि यह से बताय जा चुगा कि यह पर विस्ताइज सरकारे होती हैं इसलिए लग करने में यह कुछ समिश नहीं तीक है और सरकार के जो अच्छे कारे बुरे कारे उनको उसको उत्रदाय भी ठराय जा सकता है तीक है इस प्रकार से उत्रदाय परणाली का भी यह व्योस्ता जन देती है जन्मत की मौना पर आधरित होती है जनता की इच्छा को पलीबूत करना जनता है कि आव शब्ड़ों की कूरती करना हुदेश्ची होता है अगर इसा नहीं हो पाता है तो अगले चुने कारभ दिया जाता है तो कुल मिला करके सब्सक्रड़ी बात कि विरोधी धल का जब अस्तितु होता है तो रचनात में विरोधी सरकार की नीट यूपकार को भी दर्च कराता रहता है उस पिकार से सर जो भी राजिटिक दल जिसकी सरकार हो सजग हो करता है ठीक है यानि जागूता का वबना रहता ह है क्योंकि जो मिरोधी दर है उसके बारा अगर गलत कारे किया जाएगा विंप्रा का अंदलना उजित की जाते हैं तो दीद लिए विवस्ता एक अच्छा हुडार है ठीक है लेकि इस विवस्ता के भी अपने दोश है वो दोश क्या है ठीक है कि अगर यह समझा लिए जिस किस दल की सरकार है। उसके पास भूमत है। भूमत हैज। तो मन्तरी मन्डल भी आपनेसाफ से ताहनाशाई की प्रवेड़ती अपनासक्ता ही। रपूर महमत है। तो रानितिक जो डल है। जिसकी सरकार है वो अपनी इच्छाओं को कोख सकता है। घंतो है। यहां पर कई वार राष्ट के एक तापोवी खत्ता जैसी सिस्थिति आ जाती है अगर विचार दोरों में तनाव होगा अब बात करते हैं भॉत दर्य पिडाली विशेफ्टोल पे इस बात के लिए करको देश यूग प्रसिद्ध है जानव हो प्रसिद्ध नहीं के अगर आधि तो इस इसन के यह जाती है बारत में भॉत सारे दल नहीं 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 दलौ का निर्माड होता देकता है तो इस इस्स्तिति में जब हो जाते हैं तो वहां पर करने के लिए बोसाइज दल आपस में सेयों भी करते हैं कराओ भी होता है कि यहां समझ लेने वाली बात है कि सवभी वर्गों करते हैं कि अमने बात में भी का जाता है तो भारत यह सहां जहां पर बहुत शाली विवहुस्ता है फ्रांस में इस प्रकागी विवस्ता पाई जाती है अब इस व्योस्ता के फाइदे क्या है सभी वर्गों को प्रतिने देंद मिलता है वह उसे से अधिमतर ना पराप. नहीं है जो वोड है तो जो दल उनकी नजर में एचा מסक्क्रत वोड़ें दरें Saih सब्सक्राइब और इसके अंदर विशेश तोर पे जो बहुत सारे दल तो अपने प्रिशेत्रों के इसाब से भी वह दल अपनी व्योस्ता काम करने जाते हैं यह यह इस तानियता का भाव इसमें लेके किस पर ना लिका दोश भी देखें कि दोश कै इसे तो उंपनी जब गट बंदना की सरकार है वो सब अपने अपने स्वार्तित्र में भी लगते हैं सबी दल अगर उनके स्वारतों की पूरती नहीं होती है तो अपना समर्ण सब मापस ले लिए यह सी सित्वें सरकारी गिर जाती ठीक है कि अधिक ल्योंगे को अधिन्य रिए जाते हैं उनको क्रियान्वित करने में समख्याओं सामना करना पड़ता है। इसके लाव अराण्यतिक सोधेबाजी होने लग जाती है, ब्रष्टाचार पनाब जाता है, तो इस तरह की बहुत सारी समश्याओं का इसमे सामना होता है, इसके लाव दल बदल माली बात हैं, अनुशासरी नित्रम बजाती है, तो कहने का मतलब जो इस सरकार का नेता बनता ह होता है, इसकी फूपी स्थिती बहुत कमजोग है, निर्ने लेने की सम्ता उसके बहुत घर जाती है, जिसका दुश्पर नाम यह होता है, जिसका जो विकास है, समगर विकास है, उपाना समभ नहीं होता, समभतन मापेश लेलिया तो समभ से पहले चुनाब करवाने पढ़ की फाइदे और कुछ नुक्सान जैसा कि आपने भायत की स्थितियां पता है, कि मर्मोर सरकार का पहला कारेकाल वह अच्छा माना गया क्यों किस्था है, उनके पास पूर्ण मुहमत की स्थिति थी लगबग, जब दूसा कारेकाल है, गटपंदर की सरकार और एकाल कुछ न अपने निन्डेओं को नियाचित तेराते वे यता समदों सही तरीके से क्रियानित कर सकते हैं, तो ये फर्क उता है, बहुत दली वियोस्ता में, अगर आपके पास पूर्ण मुहमत नहीं है, गटपंदर की सरकार के रूप में आपकाले रथ हैं, तो आप पे राज नितिक सुद्यवाजी का दवाव पिशा बना रहता है, अब दल परणाली वियोस्ता का मुल्याकन देख लेते हैं, मुल्याकन के दर यही बात है, कि किसी भी योस्ता को, किसी भी आजख को, किसी विचार्दा को लग करने के लिए, एक समधित सम्भू होना ज़रूरी है, वालुस ज़रूरी है, किस दहा है, लग्तन दयवस्ता को अगर हमें काम रखना हैं, मुझे रूप से किस रूम में? लग्तन द्ल पर लंग्षिक हैं, दर सरकार की इस्ता अपना करने में सहयक, मज्बूत सरकार का इस्ता अपना करने में सहयक होते हैं, psycho he? इसी तरह जन्मत का निर्मान करने वे यह साया करते हैं कि महत्वण भूमी कहे रहती है इसके अलावा सरकार में भी अपना डियंतर बनाए रख सकते हैं रखते हैं जिस विचार जारा जिस उदेश है जिस विजन को लेके जिनाल जीत कहा है वह उसकी पूर्ती कहा है उससे कही प्राइनितिक दलों का सित्व होना बहुत जरूरी है और जन्ता और सरकार की बीच घड़ी का कारते हैं मतल भूमी का इंकी रहती है लिए इस तरह से जारे पाली का विदाएगा हुए भी स्यंविपन्द करते हैं कुल मिला के जार्नित्तिक दल जो हैं उनके कारण से ही नाविकों में राढकी मिच्छेता का विकास होता है जाराश की चाल में प्रणधी होती है सामजी गारती के विक्रास होता है सभी वर्मों को प्रतिनित मिलता है निर्वकुष्था से बच्चा होता है वो लुक्तंत्रात्मुक्षाशन विवस्ता का मेरूतर है ठीक है और यहां पर दोश्त आप बता सकते कि जो विचारदारा होती है देश्वक्ति की भावना को भी बढ़ा भी सकती है और कटा भी सकती है तो व्यक्ति की सतंतता उसको भी समावत कर सकती है कि बढ़ाने वाले भी हो सकते हैं नानितिक ऐस्तिता विद्पर हो सकती है सबसे बड़ी जो समश्या वरत्मार में देख तो मिले सामप्रदैक्ट अधर भी बढ़ा सकते हैं तो इस तरह की वह सी आलोगत है जिनको आप समश्या लग सकते हैं ठीक है कर वारता होता है कि आब सबस्क्राइब करता है सच्चे जन्ता की जो सेवा के उनकी में जाए अप्रादियों का इस व्योस्ता में शामिल होना लोकतंत्रा व्योस्ता को खत्रे में डालता है तो कुल मिला के हम समझ सकते हैं कि राजितिक जो डल है उनकी तीन तरह की व्योस्ता पुरे विश्यों में पाई जाती है एक दली शाषन व्योस्ता और बहुद अपने अपने गुण है अपने दोश है उसके अलावा एक समले सामने रूप में हम समझें तो राजितिक जोलों का अस्तित्तु होना हमारे लिए लोकतंत्रा पुश्यों व्योस्ता की अज़स्टी से बहुत आवश्यक है और उसी के साथ ये तोपिक उच्चों आज खतम करते हम ओके